Hello students, welcome back to my YouTube channel shiksha the ultimate aim. जी हाँ दोस्तों, एनसीईआरटी सीरीज में क्लास 10th CBSE वालों के लिए ट्रिगोनोमेट्री में आज लास्ट सेशन है, जिसमें हम लोग एक्सरसाइज 8.3 के थर्ड लेवल क्वेश्चंस को देखेंगे, जिसका एक्सप्लेनेशन भी थर्ड लेवल होने वाला है। तो चलिए आज हम लोग देखेंगे कि किस तरह से प्रॉपर वे में हम लोग आगे बढ़ेंगे, कैसे हम सोचेंगे जिससे कि हमारा सॉल्यूशन बहुत ही इजी हो जाए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि प्रूव करना है और कुछ नहीं, प्रूव करना है। तो चलिए सॉल्यूशन करते हैं। 1 नंबर का सॉल्यूशन देखिए, कह रहा है question cosec theta minus cot theta का होल स्क्वायर। ये LHS को लेके हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, LHS इस तरह से राइट कर देंगे। चलिए आपको मैं बतला रहा हूं, देखिए कॉस को कॉसेक से रिलेट करना है, कॉसेक से। देखिए कॉसेक जब भी दिखे तो आपके माइंड में दो फॉर्मूला आना चाहिए। पहला है हमारा 1 बाय साइन थीटा और दूसरा है 1 plus cot square theta. Okay, जब भी आपको कॉसेक दिखे तो ये दो फॉर्मूला आपको मन में याद रखना है। क्या? 1 बाय साइन और 1 बाय कॉट। देखिए अगर कॉसेक को हम लोग कॉट में ले जाएंगे तो हमारा काम उलझ जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ कॉस में हम लोगों को प्रूव करना है, इसलिए ये वाला फॉर्मूला अप्लाई नहीं करेंगे और यही मैं आप लोगों को सिखलाना चाहता हूं। ओके, तो फिर क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग इस फॉर्मूला को अप्लाई करेंगे। समझ में आ रहा है? चलिए इसको अप्लाई करके देखते हैं। यानी यहाँ पे 1 by cosec theta, sorry cosec theta को 1 बाय साइन थीटा राइट करेंगे, माइनस इसका भी फॉर्मूला आप लगाएंगे cos theta by sine theta. आप कहेंगे कि सर ऐसा आप कैसे सोच लिए, तो देखिए यहाँ पे साइन था तो ऐसा फॉर्मूला इसका लगाना था जिसमें साइन साइन आ जाए तो एलसीएम ले लेंगे, क्योंकि कॉट का दो ही फॉर्मूला है हमारे पास। कितना फॉर्मूला है? तो एक है हमारे पास टेन थीटा वाला, दूसरा क्या फॉर्मूला है तो आप कहेंगे कि कॉसेक स्क्वायर थीटा माइनस 1 भी होता है, और तीसरा होता है cos theta by sine theta, ये भी होता है। तो हमने ये वाला फॉर्मूला अप्लाई किया है। नेक्स्ट देखिए क्या कह रहा है, ऐसा इसलिए कि साइन साइन नीचे मैच कर रहा था तो साइन थीटा, अब यहां देखिए 1 माइनस कॉस थीटा, ये हमारा हो गया, इस पे स्क्वायर है।
ओके, अब क्या करेंगे, देखिए ये हो गया हमारा 1 माइनस कॉस थीटा का whole square by sine square theta. Okay, आप जानते हैं कि साइन स्क्वायर थीटा का भी कॉस में फॉर्मूला है, क्योंकि नीचे भी कॉस चाहिए और नीचे यहाँ पे साइन आ चुका है, इसीलिए क्या करेंगे 1 माइनस कॉस थीटा का होल स्क्वायर अपॉन क्या लिखेंगे 1 माइनस इसका हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा। आप देखिए यहाँ पे a minus B का होल स्क्वायर है, लेकिन नीचे क्या है, आप इसको स्क्वायर यहाँ दे देंगे तो a square minus b square है, तो क्या करेंगे ऊपर वाले को एज it is right कर देंगे और नीचे क्या करेंगे तो ये हो जाएगा a plus b a minus b, तो a plus b and a minus b। आप देख पा रहे होंगे कि माइनस वाला यहाँ पे सिंगल है, यहाँ डबल है, कैंसिल हो गया, यानी बचा क्या 1 minus cos theta by 1 plus sine theta. This is your answer. Answer नहीं, ये प्रूफ करना था, तो इक्वल टू क्या हो गया RHS हो गया और ये प्रूफ हो गया। तो आप देख पा रहे हैं कि मैंने ये स्टेप क्यों लिया, यही बताना, यही रिवीजन कराना मेरा मेन टारगेट है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 2 नंबर का सॉल्यूशन। अब मैं फिर से यहां बतलाना चाहूंगा कि यहां देखिए, यहां कॉस है और यहां साइन है, तो यहां पे कॉस है और यहां पे साइन है। जब इस तरह से रहे, ये वाला टर्म इस तरफ है और ये वाला टर्म इस तरफ है, जब इस तरह का कोई भी क्वेश्चन रहे तो आपको एलसीएम मेथड से बनाना चाहिए। किस मेथड से बनाना चाहिए? एलसीएम मेथड से। LHS right कर लेंगे। क्या है हमारे पास, cos A by 1 plus sine A plus 1 plus sine A by cos A, ये है हमारा है। देखिए क्या करेंगे, एलसीएम ले लेंगे, क्या हो जाएगा cos A और ये वाला हो जाएगा, इस तरह से राइट करिए, पहले 1 plus sine A and cos A। देखिए ये सेम है तो यहाँ पे इससे इंटू होगा, यानी ये वाला यहाँ होगा, तो cos square A plus ये हो जाएगा, ये मैच कर गया तो ये वाला इंटू होगा, तो 1 प्लस साइन ए का होल स्क्वायर हो गया। That is क्या हो गया, देखिए यहाँ cos square A plus A plus B का whole square, A square plus B square plus 2ab, तो ए तो 1 है तो हमने नहीं राइट किया। ओके चलिए ये हो गया हमारा 1 प्लस साइन ए और ये हो गया हमारा कॉस ए।
cos A। आप देख पा रहे होंगे कि ये क्या हो गया, कॉस स्क्वायर ए और ये प्लस में है साइन स्क्वायर ए। इसको एक जगह राइट भी कर सकते हैं और उसके बाद आप अप्लाई करेंगे cos square A plus sine square A plus 1 plus 2 sine A by 1 plus sine A into cos A। Okay, देखिए ये 1 होता है, ये दोनों 1 होता है सम, तो 1 हो जाएगा और 1 यानी 2 हो जाएगा। आप समझ पा रहे हैं, आप एक लाइन और लिख सकते हैं 2 plus 2 sine A by 1 plus sine A into cos A। क्या हो गया हमारे पास, आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे 2 कॉमन ले लेंगे तो 2 1 plus sine A by 1 plus sine A into cos A। क्या हो गया, देखिए ये कैंसिल हो गया, तो हो गया हमारे पास 2 by cos A equal to 2 into 1 by cos A write कर सकते हैं 2 1 बाय कॉस क्या होता है, आप कहेंगे सेक ए होता है, और कोई बच्चा कहेगा कि सर हम तो अभी तक नहीं जान रहे थे। तो ये हमारा 2 सेक ए RHS है, ये भी प्रूफ हो चुका है। तो आप बेहतर तरीके से समझ पा रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 3 नंबर क्या कह रहा है, tan A 1 minus cot theta plus cot theta 1 minus tan theta। अब देखिए बच्चों, यहाँ पे देखना यह है कि हम लोगों को किसमें आंसर चाहिए, तो सेक और कॉसेक में चाहिए। सेक कहने का मतलब आप जानते हैं कि 1 बाय कॉस थीटा होगा, कॉसेक का मतलब 1 बाय साइन थीटा होगा। यानी इस तरफ का कन्वर्सन ऐसा हो कि कॉस और साइन में चले जाए, तो कॉस और साइन में टेन का एक ही फॉर्मूला है, वह है sine theta by cos theta. तब टेन को साइन और कॉस में लेके जा सकते हैं। कॉट को भी हम लोग यही फॉर्मूला से आगे बढ़ाएंगे तो हमारा ये प्रूफ होगा। आप यहाँ पे ये वाला मेथड नहीं लगाएंगे कि यहाँ से इसको और इसको इंटू करके एलसीएम मेथड यहाँ पे नहीं चलेगा। ओके, आप समझ पा रहे होंगे। तो ये हमारा LHS है। चलिए यहाँ पे क्या करेंगे, ये sine theta by cos theta ये बाय है हमारा 1 minus cos theta by sine theta plus यहाँ पे भी करेंगे cos theta by sine theta by 1 minus sine theta by cos theta. आपको ये समझना होगा कि हमने ये फॉर्मूला यहाँ पे क्यों अप्लाई किया, क्योंकि हमें सेक में जाना था, हमारा टारगेट सेक में था और कॉसेक में था, तो टेन का कन्वर्सन ऐसा होना चाहिए जो कि हम लोग वहां तक पहुंच जाए। अगर साइन और कॉस में बन रहा है, इसका कन्वर्सन सेक में होता है, आपको अभी जस्ट हमने बतलाया। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पे एलसीएम ले लेंगे तो sine theta by cos theta and ये यहां से एलसीएम लेंगे तो sine theta minus cos theta by sine theta plus यहां पे कहेंगे cos theta upon sine theta and 1 minus, यहां 1 नहीं होगा, क्या हो जाएगा cos theta minus sine theta by cos theta. इसको इस तरह से पलट दीजिए तो क्या हो जाएगा sine theta by cos theta into ऊपर चला जाएगा sine theta by sine theta minus cos theta plus यहां हो जाएगा cos theta by sine theta into cos theta by cos theta minus sine theta. ध्यान दीजिएगा यहाँ पे साइन माइनस कॉस है और यहाँ कॉस माइनस साइन है। जब ऐसा हो तो इसको इस तरह से पलटेंगे, जब इसको टर्म इस तरह से पलट देंगे तो सेम हो जाएगा। इसका मतलब ये माइनस वाला साइन यहाँ पे आ जाएगा, समझ पा रहे हैं? इसको पलटेंगे तो ये प्लस वाला क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। इतनी बातें आप अच्छे से समझ सकते हो। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या करेंगे हमारा। देखिए sine into sine sine square हो गया, क्या हो गया हमारा साइन स्क्वायर थीटा बाय यहां देखिए cos theta into sine theta minus cos theta है हमारे पास, यहां हो जाएगा माइनस और फिर ये हो जाएगा cos theta by sorry cos square theta by ये हो जाएगा साइन थीटा, ये हो जाएगा sine theta minus cos theta. अब क्या करेंगे, देखिए एलसीएम ले लेंगे, ये दो टर्म इक्वल है, ओके, तो एलसीएम ले लीजिए। क्या होगा एलसीएम, तो cos theta into sine theta, Cos theta into sine theta, और जो सेम है उसके बदले सिंगल ही लिखेंगे, तो ये हो गया हमारा कॉस थीटा। ओके, अब क्या होगा देखिए, कॉस और ये माइनस वाला मिला, साइन नहीं मिला, तो यहाँ पे साइन क्यूब थीटा हो जाएगा। क्या हो जाएगा, साइन क्यूब थीटा माइनस, ये साइन माइनस वाला मिल गया और साइन मिल गया तो यहाँ कॉस बच रहा है, तो ये हो जाएगा हमारा कॉस क्यूब थीटा। ओके, अब देखिए a cube minus b cube का आपको फॉर्मूला याद होना चाहिए। A cube minus b cube का फॉर्मूला होता है a minus b into a square plus a b plus b square, ये हमारा फॉर्मूला होता है। ओके, तो चलिए यहाँ पे यही लगाएंगे, a minus B यानी sine theta minus cos theta into a square यानी sine square theta plus a b यानी sine theta into cos theta plus b square यानी कॉस स्क्वायर थीटा बाय, ये हो गया cos theta into sine theta into sine theta minus cos theta. देखिए हमारा साइन थीटा और कॉस ये वाला सेम है, कट गया। यहां भी देखिए ये दोनों का सम क्या हो जाएगा, 1 हो जाएगा, यानी 1 प्लस क्या हो जाएगा, साइन थीटा इंटू कॉस थीटा, ये दोनों 1 हो गया और प्लस this 1 ये हो गया, बाय नीचे हो जाएगा हमारा cos theta into sine theta. अब इसको क्या करना है, स्प्लिट कर देना है। क्या करना है बच्चों, स्प्लिट कर देंगे। तो चलिए नेक्स्ट पेज पे चले आते हैं। 1 by cos theta into theta और यहां हो जाएगा हमारा plus sine theta into cos theta by cos theta into sine theta. देखिए ये कैंसिल हो गया। यहां देखिए क्या हो रहा है, ये हो रहा है 1 बाय कॉस थीटा। देखिए ध्यान दीजिएगा यहाँ पे इंटू है, तो 1 by cos theta equal to sec theta, ठीक है। 1 by sine theta that means cosec theta, और प्लस 1, यही हमारा RHS है। इसको सिर्फ इस तरह से पलट के लिख देना है। ये हो गया हमारा और ये हो गया, और यही हम लोगों को प्रूव करना था। ये देखिए 1 plus sec theta into cosec theta prove करना था, 1 plus sec into cosec theta, that is RHS। तो उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे से इस क्वेश्चन का भी एक्सप्लेनेशन समझ लिए होंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पे समझने वाली बातें हैं। देखिए हमारे पास गिवन है 1 प्लस सेक ए, नीचे भी सेक ए है, और सेक का कन्वर्सन किसमें चाहिए, साइन में और कॉस में चाहिए। साइन और कॉस को अगर सेक में ले जाना है तो नहीं हो पाएगा। कैसे होगा, यहां पे देखिए सेक को हम लोग 1 बाय कॉस लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, 1 बाय कॉस राइट कर सकते हैं। चलिए ये भी दिमाग लगाएंगे, देखिए किस तरह से इसको बनाएंगे। आपके मन में जो आ रहा है आप उसको कमेंट कर देंगे तो मैं उससे भी बता दूंगा। देखिए पहला मेथड देखिए 1 plus sec A by sec A, ये हमारा है RHS। आपके मन में आ रहा होगा जब आप प्रैक्टिस कर लिए हैं तो ये 1 बाय सेक कर देने का मन आपका कर रहा होगा। Split 1 by sec A plus sec A by क्या हो जाएगा, सेक ए। आ रहा है क्या, देखिए ये कैंसिल हो गया और ये हमारा हो गया कॉस ए प्लस 1। क्या हो गया, कॉस ए प्लस 1 आ गया, और कुछ है नहीं। चलिए RHS को लेके चलेंगे क्योंकि यहाँ अब कुछ भी नहीं आ रहा है, सिंपल सा आया है। ओके, तो RHS भी लेके चलेंगे तो क्या हो जाएगा, RHS है हमारे पास sine square A by 1 minus cos A. देखिए साइन स्क्वायर ए का फॉर्मूला होता है 1 minus cos square A by 1 minus cos A. Okay, आप जान रहे हैं कि ये A square minus B square पे स्प्लिट हो सकता है, तो ये हो गया इंटू 1 माइनस कॉस ए, ये भी हो गया बाय 1 माइनस कॉस ए। देखिए 1 minus cos A cos A cut गया, यानी हमारे पास ये हो गया 1 प्लस कॉस ए। आप देख पा रहे हैं कि यहाँ LHS जो आया था वही हमारा RHS है। लिखेंगे 10 LHS equal to RHS proved. Okay, तो ये हुआ फर्स्ट मेथड जो करेंगे और इजी वे में सॉल्व हो जाएगा। लेकिन अगर आपके मन में और भी कोई आइडिया चल रहा है तो उसको भी देख लेते हैं। आपके मन में ये आ रहा होगा कि सर इसको 1 बाय कॉस कीजिए, ठीक है। चलिए LHS को लेके आगे बढ़ते हैं।
1 प्लस, ये हमारा सॉल्यूशन हो चुका है, लेकिन नेक्स्ट सेकेंड मेथड है ये, आप इसको भी आजमा लीजिए, है ना, क्या होता है वो देख लीजिए। 1 बाय सेक को हम लोग 1 बाय कॉस ए लिखेंगे, बाय 1 बाय कॉस ए लिखेंगे। यहाँ पे एलसीएम लेंगे तो cos A plus 1 by cos A, ठीक है, एलसीएम ले लिया। और यहाँ पे है हमारा बाय, यहाँ पे है ये वाला बाय है हमारा, ठीक है, तो ये हो जाएगा 1 बाय कॉस ए। आप इसको इस तरह से टर्न करेंगे तो cos A plus 1 by cos A into ये हो जाएगा उधर तो कॉस ए बाय 1। देखिए कॉस कॉस कैंसिल हो गया और कॉस ए प्लस 1, ये इजी वे में प्रूफ नहीं हुआ है, तो हो गया हमारा कॉस ए और प्लस 1। आप देख पा रहे हैं कि जो काम यहाँ इजी वे में 1 से 2 3 स्टेप में हमारा यहाँ हो रहा है, वो सेम टर्म आया, ये वाला टर्म यहाँ आया 1 2 3 4 स्टेप में आया। उसका फिर से आपको यहाँ पे RHS इसी तरह से लेना पड़ेगा और फिर सॉल्व होगा। तो अगर आप कोई रॉन्ग स्टेप को अगर अप्लाई कर दिए हैं तो घबराना नहीं है, वो थोड़ा कैलकुलेटिव होगा, लेकिन लास्ट में आपका वही आएगा जो आना चाहिए था। ओके, तो इस तरह से आप, यही है हमारा थर्ड लेवल एक्सप्लेनेशन, जिसको मैं बार बार समझाना चाहता हूं कि आप इस तरह से एग्जाम में अगर कोई रॉन्ग स्टेप ले लिए हैं तो आपको कॉन्फिडेंट रहना है किसी भी कीमत पे और उसको आगे बढ़ा देना है। देखिए आ गया, अब फिर हम लोग ये वाला टर्म आ गया 12, इसको इस तरह से सॉल्व कर देंगे, हमारा सॉल्यूशन बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास। अब ये देखिए, अब बहुत ही इजी क्वेश्चन बचा है इसमें, इसीलिए चेहरे पे स्माइल है क्योंकि वो बहुत ही लॉन्ग क्वेश्चन था। चलिए देखिए, जब भी आपको पैटर्न, यहाँ पे पैटर्न आपको याद रखना है, जब भी रूट के अंदर में इस तरह का कुछ भी टर्म रहे तो इसका रेशनलाइजेशन ही करना चाहिए, ये बातें आप याद रखिए। कैसे करेंगे तो LHS को राइट कर लीजिए, root under 1 sine A by 1 minus sine A. क्या करना है, इस रूट को आगे बढ़ा देना है और रूट के अंदर में ही इसका रेशनलाइजेशन कर देंगे, यानी ये माइनस है तो प्लस करके sine A by 1 plus sine A कर देंगे। देखिए बच्चों ये इनटू में है, that is ये देखिए a minus B और a plus B, आप जानते हैं इसका formula a square minus b square, a square यानी 1 का स्क्वायर 1 ही रह जाएगा, minus b square that is sine square A, और ऊपर में देखिए 1 प्लस साइन ए और इसका क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर हो जाएगा। आप समझ पा रहे हैं, बिल्कुल अच्छे से समझ पा रहे होंगे। और इस पे क्या हो गया हमारा रूट हो गया। अब आप देखेंगे ये रूट और स्क्वायर कैंसिल हो गया, रूट और स्क्वायर, आप a plus B का होल स्क्वायर को स्प्लिट करने का गलती नहीं करेंगे, है ना। क्या हो गया 1 प्लस साइन ए, ऊपर बचा रूट कैंसिल हो गया, नीचे बचा रूट अंडर। अब देखिए ये हो गया root under 1 plus sine A का होल स्क्वायर, और ये 1 माइनस साइन स्क्वायर का होता है फॉर्मूला कॉस स्क्वायर ए। आप देख रहे हैं कि यहां भी स्क्वायर है, यहां भी स्क्वायर है और दोनों पे रूट है, तो रूट और स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा, ऊपर में बचेगा 1 प्लस साइन ए बाय नीचे स्क्वायर रूट के कारण खत्म हो गया तो ये बचा कॉस ए। आप देखेंगे कि ये स्प्लिट करने से हो जाएगा 1 बाय कॉस ए और plus sine A by cos A. अब आप देख रहे हैं कि 1 बाय साइन ए होता है सेक ए और प्लस ये होता है हमारा टेन ए, और ये देख पा रहे हैं कि ये है हमारा RHS। तो इस तरह से हमारा प्रूव्ड हो गया। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए बच्चों, ये आप देख पा रहे हैं कि यहां भी साइन है और यहां साइन क्यूब है, यहां कॉस है और यहां कॉस क्यूब है। तो यहां पे क्या करेंगे हम लोग, पहले कॉमन ले लेंगे। क्या करेंगे LHS में, देखिए साइन थीटा को कॉमन ले लीजिए, क्या होगा 1 माइनस 2 साइन स्क्वायर थीटा हो जाएगा बाय नीचे कॉस को कॉमन ले लेना है, कॉस थीटा, तो हो जाएगा 2 कॉस थीटा स्क्वायर के साथ माइनस 1 हो जाएगा।
ओके, आप देख पा रहे हैं कि साइन थीटा, और यहाँ पे देखिए कोई फॉर्मूला यहाँ समझ में नहीं आ रहा है तो 1 माइनस 2 रहने देंगे। देखिए साइन स्क्वायर का फिर से यहाँ पे फॉर्मूला लगा देंगे 1 minus cos square A by, अब देखिए यहाँ पे कॉस आ चुका है तो यहाँ कॉस है तो इसको छेड़छाड़ नहीं करेंगे, स्टूडेंट यही गलती करेगा। आप देखिए ये यहाँ पे साइन को कॉस में कन्वर्ट किए, नीचे कॉस है ये कैंसिल हो जाएगा, ये आपके प्रैक्टिस पे डिपेंड करेगा। ओके, तो cos square theta minus 1। Okay, आप ऊपर वाले को सॉल्व करेंगे तो देखिए क्या हो जाएगा, 1 माइनस ये 2 हो जाएगा और माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, 2 cos square theta by cos theta, ये हो गया 2 cos square theta minus 1। जब ऊपर वाले को सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए 1 में 2 गया तो माइनस 1 होगा, इसीलिए ये वाला पहले लिख देते हैं 2 cos square theta minus 1 by ये हो गया cos theta और 2 cos square theta minus 1, ये कैंसिल हो गया। देखिए क्या बचा, sine theta by cos theta, क्या बचा है, sine theta by cos theta. Sine theta by cos theta क्या होता है, टेन थीटा, और यही आपका क्या है, RHS है। तो ये हो गया हमारा RHS proved हो गया। ओके, तो आप इसको इजी वे में समझ चुके होंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब हमारे पास देखिए बेहतरीन क्वेश्चन है और आप इस क्वेश्चन को भी देख के डर जाते होंगे, लेकिन डरना मना है, ध्यान दीजिए। देखिए यहाँ पे दिया हुआ है साइन कॉसेक का स्क्वायर, फिर इसका स्क्वायर, तो कुछ नहीं करना है और 10 में जाना है, इसीलिए पहले तो a plus का होल स्क्वायर कर देंगे। ओके बच्चों, आप समझ गए होंगे। चलिए LHS को मैं राइट नहीं कर रहा हूं, मैं डायरेक्ट स्टेप ले रहा हूं। देखिए a plus B का whole square, a square plus b square plus 2ab हो गया, इतना हो गया इसका, यह प्लस है तो टेंशन नहीं है। फिर क्या हो जाएगा, cos square A plus sec square A और plus 2 cos A into sec A, ये हो गया हमारा। देखिए यहां आप देख रहे हैं कि साइन स्क्वायर ए है, तो कॉस स्क्वायर ए भी कहीं है क्या, तो कहेंगे हाँ सर है, इसको एक जगह राइट कर लीजिए। ओके, अब देखिए यहाँ क्या है, यहाँ कॉसेक है हमारा, ठीक है, और यहाँ पे सेक है हमारा। तो कॉसेक है तो कॉसेक का क्या किया जाए, तो कॉट में कन्वर्ट कर दिया जा सकता है। तो cosec square A equal to होता है 1 प्लस कॉट स्क्वायर ए, हमने इसको कन्वर्ट कर दिया। आप देखेंगे कि इस स्टेप में क्या होगा, तो प्लस 2 साइन ए है तो साइन ए रहने दीजिए, इंटू कॉसेक को राइट कर सकते हैं 1 बाय साइन, और ये क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, इसलिए ये स्टेप लिए। देखिए कॉसेक को राइट कर लिए हैं, सेक का फिर से 1 प्लस टेन स्क्वायर ए कर देंगे, और इस टर्म को फिर से 2 इंटू कॉस को कॉस रहने दो, तो दूसरे वाले को सेक है तो 1 बाय कॉस, ये देखिए कैंसिल हो गया। अब हमारे पास क्या हुआ, ये टर्म हमारा 1 हो रहा है, ये और भी 1 है। कॉट स्क्वायर ए को नहीं कुछ करेंगे क्योंकि कॉट में हमको आंसर चाहिए। यहाँ पे बचा 2 और यहाँ पे फिर से है हमारा 1 और फिर है 10, 10 को कुछ नहीं करेंगे क्योंकि 10 में भी आंसर है, और प्लस 2। देखेंगे आप 1 1 2 2 4 5 6 7, यही हो गया हमारा 7 प्लस ये हो गया हमारा कॉट स्क्वायर ए, और यहाँ है हमारा टेन स्क्वायर ए, यही हमारा है RHS, और ये प्रूव्ड हो गया। चलिए हमारे पास 9 नंबर क्वेश्चन भी उसी तरह का है। क्या करेंगे इसको ध्यान दीजिए, हम लोगों को कन्वर्ट करके जाना है किसमें, टेन में, और क्या जाना है कॉट में। अब यहां देखिए साइन और कॉस का, यानी कॉस और साइन का रिलेशन 1 बाय साइन अगर कर देंगे तो फिर इसको छेड़छाड़ नहीं करेंगे क्योंकि साइन है तो यहाँ साइन में ही रहने देंगे, काम मेरा बन जाएगा। उस तरह से यहाँ सेक है तो इसको हम लोग 1 बाय कॉस करेंगे तो यहाँ कॉस है इसको भी छेड़छाड़ नहीं करेंगे, और यही है हमारा प्रॉपर वे। तो चलिए LHS में देखिए क्या करेंगे, 1 बाय साइन ए लिखेंगे किसको, तो कॉसेक ए को लिखेंगे, तो फिर इसको नहीं छेड़ेंगे। ओके, फिर हमारा है सेक ए, तो 1 बाय सेक को कॉस कर देते हैं, तो फिर इसको कॉस को कॉस ही रहने दो। चलिए एलसीएम जब लेंगे तो ये हमारा हो जाएगा साइन ए और 1 माइनस यहाँ कुछ नहीं तो 1, तो ये हो जाएगा sine square A. Okay, next है हमारा यहाँ कॉस हो जाएगा और यहाँ हो जाएगा 1 माइनस कॉस स्क्वायर ए। आप देख पा रहे हैं कि 1 minus sine square A is cos square A by sine A into ये है हमारा sine square A by cos A. Okay, देखिए ये कॉस से कॉस कैंसिल हो गया और एक साइन से ये साइन कैंसिल हो गया, यानी हमारा आंसर हो रहा है cos A into sine A. अब देखिए जब इस तरह से cos A into sine A आ जाए तो कुछ भी नहीं करना है, अब यहाँ पे रुक जाना है। अब हम लोगों को RHS को भी राइट करना पड़ेगा और इसको भी थोड़ा सा देखना पड़ेगा। देखिए नीचे 10 है तो इसको sine A by cos A कर देंगे। बोलिए क्यों? क्योंकि यहाँ देखिए कॉस और साइन में जाना है इसलिए ये काम किए। इसको करेंगे cos A by sine A कर देंगे। क्या हो गया हमारा, नीचे वाले को एलसीएम में डालो, ये हो जाएगा cos A into sine A. देखिए कॉस कॉस मिला तो साइन ऊपर है तो साइन स्क्वायर हो जाएगा, ये साइन इससे इंटू हो जाएगा, प्लस यहाँ साइन साइन मैच किया तो कॉस इधर जाके इंटू होगा, कॉस स्क्वायर ए हो जाएगा। आप देख पाए कि 1 ये बाय मेरा है मेन, आप ध्यान दीजिएगा ये वाला बाय जो है हमारा मेन है, ये वाला लाइन, तो इसको टर्न करेंगे, that means ये हमारा एक लाइन है। ओके, तो 1 बाय नीचे हो जाएगा cos A into sine A। अब इस जगह से हम लोग पलटेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा, देखिए क्या हो जाएगा, इक्वल टू नीचे वाला सबसे ऊपर हो जाएगा तो cos A into sine A by 1 that is cos A into sine A। यही हमारा है LHS, तो लिख देंगे 10 LHS equal to RHS। Okay, तो उम्मीद करते हैं कि ये भी क्वेश्चन आप समझ चुके होंगे। और हमारा 10 नंबर क्वेश्चन भी देखिए उसी तरह का है। देखिए यहां पे दिया हुआ है 3 क्वेश्चन है, यहाँ पे 3 टर्म इस तरह से दिया हुआ है। सबसे पहले इसको बनाएंगे, एक क्वेश्चन होगा, फिर इसको सॉल्व करेंगे या फिर इससे भी इसको ले सकते हैं, देखते हैं कहां से आसान होगा हमारा। देखिए यहाँ पे LHS नहीं लिखेंगे, लिखेंगे इफ.
यहां पे लिखेंगे here 1 plus tan square A by 1 plus cot square A equal to क्या होगा, 1 प्लस टेन स्क्वायर ए होता है सेक स्क्वायर ए बाय ये होता है हमारा कॉसेक स्क्वायर ए। ठीक है, इसका कोई फॉर्मूला हमारे पास नहीं है, इसीलिए इसको हम लोग क्या कर देंगे, 1 बाय कॉस में कर देंगे। सेक का होता है 1 by cos square A, okay, और बाय ये होता है 1 बाय साइन स्क्वायर ए। जब इसको इस तरह से पलटेंगे तो पलटू सिंह में हो जाएगा हमारा into sine square A by 1, ये हो गया हमारा टेन स्क्वायर ए। बच्चों यहां देखिए प्रूफ करना था, तो इसका सॉल्यूशन टेन स्क्वायर ए हो गया है। ये देखिए टेन स्क्वायर ए आ गया है, तो यहीं पे लिख देंगे प्रूफ्ड। ओके, समझ पा रहे होंगे आप। फिर दूसरे वाले को लेके चलेंगे, अगेन क्या हो गया हमारा 1 माइनस टेन ए का होल स्क्वायर है इस तरह से, 1 माइनस कॉट ए का होल स्क्वायर है, क्या हो जाएगा ए, देखिए क्या करेंगे हम लोग, इसको लिखेंगे 1 माइनस टेन को sine A by cos A लिखेंगे बाय, इसको 1 माइनस कॉट को लिखेंगे cos A by sine A, और इसका क्या हो गया स्क्वायर। देखिए क्या होगा, यहां से एलसीएम ले लेंगे तो cos A minus sine A by cos A और फिर से बाय क्या हो जाएगा, देखिए यहां पे हो जाएगा sine A minus cos A by sine A equal to, इसको पलट दीजिए तो cos A minus sine A by cos A into sine A into cos A। आप देखेंगे साइन ए माइनस कॉस, और इस पे स्क्वायर है तो यहां पे भी क्या हो गया। देखिए बच्चों ये हमारा यहाँ पे माइनस है और यहाँ भी माइनस है, लेकिन ये मैच नहीं कर रहा है, तो माइनस को यहाँ पे कॉमन ले लेंगे। क्या करेंगे आप देखिएगा, स्पेस नहीं है, ये वाला माइनस को जब कॉमन लेंगे तो नेक्स्ट स्टेप में हमारा होगा, देखिए क्या होगा, यहाँ माइनस कॉमन ले लेंगे तो नेक्स्ट स्टेप देखिए क्या होगा, माइनस ले लेंगे तो ये पलट जाएगा, sine A minus cos A हो जाएगा। आप समझ पा रहे हैं? देखिए साइन ए और ये वाला कैंसिल हो गया, तो क्या बच रहा है यहाँ पे, यहाँ बच रहा है minus sine A by cos A का होल स्क्वायर। देखिए माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा और साइन बाय कॉस क्या हो जाएगा, टेन हो जाएगा। तो ये हो गया हमारा टेन स्क्वायर ए और ये हमारा हो गया RHS tan square A। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि आप ये क्वेश्चन का सॉल्यूशन भी अच्छे से समझ चुके होंगे। चलिए अब देखते हैं, तो यही है हमारा, अब कोई क्वेश्चन नहीं है। ये एनसीईआरटी बुक का जो कंप्लीट ट्रिगोनोमेट्री का रिवीजन का सीरीज था, ये ट्रिगोनोमेट्री चैप्टर खत्म होता है। तो आपको ये सॉल्यूशन कैसा लगा, कैसा आपका एक्सपीरियंस रहा हमारे क्लास को ज्वाइन करने के बाद, हमें कमेंट करके और अपने नीड को बताते हुए जरूर कमेंट करेंगे। हमें आपका इंतजार रहेगा कि आप हमें कमेंट करेंगे और दोस्तों के साथ शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ बैक टू बैक आपको हर एक चैप्टर का इसी तरह से रिवीजन कराया जाएगा। प्रीवियस पेपर भी आपको जल्द ही मिलने लगेगा। एनसीईआरटी का ये ट्रिगोनोमेट्रिक सीरीज आज खत्म होता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए मुस्कुराते रहिए और अपने पढ़ाई को जारी रखिए। धन्यवाद।